एक नहीं, दो नहीं, क्या वाकई में 40 कुत्तों की पीट पीट कर जान ले ली गई? जी, 40 कुत्तों की मौद, आखिर किसने और क्यों की? बताएंगे आपको, मगर ये वीडियो देखिए, वीडियो दिल्ली के मंडावली के विस्ट विनोद नगर का बताया जा रहा है वीडियो की पुश्टी, News World India नहीं करता है, मगर ये वीडियो क्रूरता का सबूत बताया जा रहा है ये CCTV फुटेज, इंसानों की इंसानियत को शर्मशार करने वाला है आप देख सकते हैं कि तीन लड़कों के हाथ में लाथी हैं, डंडा है इस बीच उनकी नजर फुट पात पर सो रहे कुटों पर परती है तीनों में से सबसे छोटा लड़का कुटे के पास पहुँचता है और डंडे से उसे पीटना शुरू कर देता है वह उसे तब तक पीटता है जब तक कुटा दम नहीं तोर देता तो क्या इन बच्चों ने पीट पीट कर 40 कुटों की जान ली है अब सवाल ये है कि ये ऐसा क्यों करते हैं और सबसे हैरानी की बात तो यह है कि ये बच्चे रोजाना अपने घर वालों को यह कह कर निकलते हैं कि ये खेलने जा रहे हैं हलाकि यह खेल बच्चों का नहीं बलकि मौत का होता है वो भी बेघर बेसहारा और मासूम जानवर की मौत का आपको बता दे कि पहले भी ऐसे कई मामले सामने आते रहे हैं जिनमें इंसानों की दरिंदगी बेजुबानों पर सितम बन कर तूटी है बच्चे ने कुटे की जान क्यों ली अभी तक इसका पता नहीं चल पाया है और नहीं बच्चों की पहचान हो पाई है फिलहाल पुलिस मामले की छान बिन कर रही है यकीनन ऐसी खबरें दिल को विचलित कर देती हैं समाज की सोच पर सवाल उठाती है क्योंकि ये सच है कि बेजुवानों से मुहबर कोई गुनाह नहीं है कई ऐसे भी हैं जो इन्हें अपनी जान से भी ज्यादा चाहते हैं कुछ ऐसे भी हैं जो ताउम्र अपने जिन्दगी इनकी सेवा में लगा देते हैं और कुछ ऐसे नादान भी है जो इन बेजुवान जानवरों पर यूँ अत्याचार बरसाते हैं। अभी तो एक पुराने फिल्म हाथी मेरे साथी का वो गीत याद आता है जिसमें कहा गया है जब जानवर कोई इनसान को मारी कहते हैं दुनिया में वहशी उसे सारी मगर एक जानवर की जान आज इनसान ने ली है चुप क्यों है समाच। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूजवर्ड इंडिया